तो हे गाइस, क्या हाल चाल, आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ जो कि बिहार पॉलिटेक्निक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन अगर आपको आता है तो क्वेश्चन सॉल्व करिए, ऑप्शन आपके सामने है। अगर ऑप्शन आपका सही आया तो समझ जाइएगा कि आपने क्वेश्चन जो है वो एकदम सही सही जो है वो लगाया था। नहीं सही आया तो अपने आप को एक बार फिर से देख लीजिएगा ये क्वेश्चन को और उसके बाद से उसे दोबारा गलत मत करिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या है क्वेश्चन कि 10 ग्राम जल एवं 5 ग्राम CO2 में विद्यमान अणु का जो अनुपात है वो कितना होगा, चौवालीस संबंध नौ या फिर दो संबंध एक या फिर बाईस संबंध नौ या फिर इनमें से कोई नहीं ऑप्शन होगा सही। तो देखिए 10 ग्राम जल एवं 5 ग्राम CO2 में विद्यमान अणु की संख्या। तो सबसे पहले अणु की संख्या का अनुपात हमको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अणु की संख्या ज्ञात करते हैं। अणु की संख्या, अणु की संख्या बराबर क्या होता है, भार बटे में अणुभार, यही होता है, भार बटे में अणुभार होता है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम लोग जल का निकालते हैं, जल का निकालते हैं ना, तो जल का निकालेंगे एच टू ओ का जो, एच टू ओ का जो अणु की संख्या यानी कि एन है वो निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, भार बटे में अणुभार, भार कितना है दस और एच टू ओ का अणुभार कितना होता है तो वो होता है अट्ठारह, तो दस बटे कितना हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से आपसे पूछ रहा है सी ओ टू में, तो सी ओ टू का जो अणु की संख्या है वो करने के लिए भार बट्टे में अणुभार, तो यानी कि भार कितना है पाँच और बट्टे में अणुभार सी ओ टू का अणुभार कितना होता है C O two, C O two का कितना होता है छः छः बारह और छः छः बारह हो गया और सोलह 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 दूनी बत्तीस, तो प्लस में यहाँ पर बत्तीस का दो दूनी चार हो जाएगा, चौवालीस हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो गया चौवालीस हो गया। अब अनुपात पूछ रहा है यानी कि दस बटे अट्ठारह और बराबर में कितना पाँच बटे चौवालीस, यही हो गया अनुपात। ऐसे ही पता चलेगा, बराबर कोई अनुपात कहते हैं हम लोग, और बराबर का मतलब क्या होता है भाग होता है, पता है ना। तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस। अब यहाँ पर देखिए दो नवा अट्ठारह हो जाएगा और दो बाईस चौवालीस हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना आ गया दो और फिर बटे में नौ आ गया, फिर बराबर में आ गया पाँच और बटे में कितना आ गया, सॉरी पाँच कह रहे हैं, यहाँ पर एक आ गया और बटे में कितना आ गया बाईस आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अब कोई कटने वाला नहीं है, तिरछा गुणा कर दीजिए ऐसे ऐसे, तो बाईस दूनी कितना हो जाएगा चौवालीस और फिर बराबर नौ एकम नौ, यानी कि बराबर का मतलब होता है अनुपात ही होता है, तो चौवालीस संबंधे नौ का जो है वो अनुपात होगा। ऑप्शन जो है वो ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, ए ऑप्शन चौवालीस संबंधे नौ वाला। इजी क्वेश्चन था, मुश्किल से पाँच सेकेंड से दस से पंद्रह सेकेंड में आप इसको आप पाँच से दस सेकंड जो है वो क्वेश्चन कर सकते थे, पाँच से दस सेकंड ही लगता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं लगता अगर आपको सब कुछ जो है वो पता है तो, ठीक है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, तो दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है कि 11,200 सेंटीमीटर क्यूब यानी कि ये क्या है वॉल्यूम दिया हुआ है, तो S O two N T P पर नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर पर प्राप्त करने के लिए वायु में जो सल्फर की मात्रा जलानी होगी वह कितनी होगी। ऑप्शन आपके सामने दिया है, क्वेश्चन सॉल्व करिए, ऑप्शन बताइए, कमेंट में जरूर बताएंगे कि आपको ये आ, कौन से आपने अगर सही किया तो ज़रूर येस में दीजिएगा ऑप्शन।
तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि 11,200 centimetre cube sulphur dioxide NTP पर प्राप्त करने के लिए, यानी कि हमको 11,200 जो है वो centimetre cube SO2 sulphur dioxide हमको प्राप्त करना है, तो उसको हमको प्राप्त करने के लिए कितनी सल्फर की मात्रा जो है वो जलानी होगी। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि आ, मतलब कि ये फॉर्मूला होता है एस सॉरी समीकरण होता है एस ओ टू बराबर होता है सल्फर और प्लस में क्या होता है ऑक्सीजन होता है, ठीक है ना। ये क्या होता है, सल्फर और प्लस में ऑक्सीजन होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कितना है, ये है आपका सल्फर, ये कितना है 32 ग्राम जल रहा है, ठीक है ना। तो नॉर्मल जो टेम्परेचर और प्रेशर पे कितना होता है, तो ये 22,400 मिलीलीटर होता है, यानी कि सेंटीमीटर क्यूब होता है। तो बाईस हज़ार चार सौ सेंटी बाईस हज़ार चार सौ मिली लीटर होता है, ठीक है ना। तो बाईस हज़ार चार सौ मिली लीटर में आपको कितना मिला है, कितना सल्फर जो है वो जलाना पड़ रहा है, तो बत्तीस जलाना पड़ रहा है, तो हमको कितना चाहिए, ग्यारह हज़ार दो सौ चाहिए। तो नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर पर एनटीपी यानी एनटीपी होता है, तो नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर पर जो है वो बाईस हज़ार चार सौ मिली जो है वो होता है। तो इसने के इतने के लिए आपको बत्तीस ग्राम जो है वो सल्फर जो है वो जल रहा है। तो आपको एक सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त करने के लिए आपको कितना जलाना पड़ेगा, बत्तीस अपॉन में ये कितना हो जाएगा, बाईस हज़ार चार सौ हो जाएगा, है ना, बाईस हज़ार चार सौ हो जाएगा। उसके बाद से अब ग्यारह हज़ार दो सौ के लिए आपको फाइंड करना है, तो एक के लिए इतना जलाना पड़ रहा है सल्फर, तो ग्यारह हज़ार दो सौ सेंटीमीटर या फिर मिलीलीटर के लिए कितना जलाना पड़ेगा, तो आपको बत्तीस बट्टे में बाईस हज़ार चार सौ और फिर गुणे में कितना करना पड़ेगा, ग्यारह हज़ार दो सौ करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो बस सीधा सा क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ग्यारह हज़ार दो सौ सेंटीमीटर के लिए एस एन टी पी पर प्राप्त करने के लिए, तो एन टी पी पर प्राप्त करने के लिए एन टी पी पर जो है वो बाईस हज़ार चार सौ प्राप्त होता है। तो मैंने समीकरण थोड़ा उल्टा लिखा है क्योंकि आपको इसे आसानी से समझ में आएगा, ठीक है ना। तो बाईस हज़ार चार सौ के लिए बत्तीस ग्राम जो है वो सल्फर जल रहा है, ठीक है। तो एक के लिए कितना होगा, बत्तीस बट्टे में इतना होगा, तो एक एस ओ टू एक एस ओ टू प्राप्त करने के लिए हमको इतना सल्फर जो है वो जलाना पड़ रहा है, तो ग्यारह हज़ार दो सौ एस ओ टू प्राप्त करने के लिए हमें कितना जलाना पड़ेगा, तो एक के लिए एक रुपये में दो टॉफ़ी, तो चार रुपये में कितनी टॉफ़ी, चार रुपये चार टॉफ़ी, गुणा कर देंगे चार से, तो यहाँ पर इससे इसलिए इससे इसका हमने क्या कर दिया, गुणा कर दिया, तो ये कितना जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, ये लगभग दो बार में चला जाएगा, ठीक है ना। तो बत्तीस नहीं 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 नहीं, यहाँ पर दो बार में जाएगा, एक बार में, ये कितना हो गया, ये ग्यारह और यहाँ पर दो हो गया, ठीक है ना। इसका देखिए डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, एक सौ एक सौ बारह से एक सौ चौबीस, दो सौ चौबीस जो है वो कट जाएगा। तो यहाँ पर दो सोलह यानी कि कितना आ गया, सोलह ग्राम आ गया। ऑप्शन नंबर जो है वो सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करेंगे और कमेंट बताएंगे कि वीडियो कैसी लगी। बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, thank you.